Hello and welcome everyone, मैं हूं शबनम और आप सभी का welcome है मेरी किचन में। आज मैं अपनी किचन में बनाने जा रही हूं one of my favourite recipe kadi pakora. हम इसे अपने स्टाइल में बनाने जा रहे हैं। ये kadi pakoda बनेगा बहुत ज़्यादा टेस्टी, पकौड़ियाँ एकदम सॉफ्ट बनेंगी और बहुत ही मज़ेदार हमारी kadi pakoda बनकर तैयार होगी। तो चलिए फिर देर किस बात की, बनाना शुरू करते हैं अपनी ये मज़ेदार रेसिपी। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर घर का बनाया हुआ मठा इस्तेमाल किया है। मठे में कढ़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। जो मलाई हम घर में जमाते हैं उसी से हमने ये मठा तैयार किया है। तो ये हमारे पास तकरीबन ढाई लीटर मठा है और इसके अंदर थोड़ा सा मक्खन भी मौजूद है। तो ये हमारा ऑलरेडी बीटेड है, तो इसे हम साइड में रखेंगे। अब हमने लिए हैं इसमें डालने वाले कुछ मसाले, जिसमें मैंने लिया है एक टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और वन एंड हाफ टी स्पून लिया है हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर। बाकी हमने एक बड़े साइज़ की प्याज ली है और एक टेबल स्पून हमने यहाँ पर सौंफ ली है, यानी कि फेनल। इन दोनों को हम ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। इसका हमें दरदरा सा पेस्ट तैयार करना है, बहुत ज़्यादा बारीक इसको ग्राइंड नहीं करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इन दोनों चीज़ों को दरदरा ग्राइंड कर लिया है, ये भी रेडी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं अपनी कढ़ी। तो यहाँ पर मैंने एक बॉल ले लिया है, मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक कप फुल भरकर बेसन। इसको हम एक स्ट्रेनर से छान लेंगे ताकि इसके अंदर लम्स वगैरह, गुठली वगैरह कुछ भी हो तो वो निकल जाए। तो ये मैंने अच्छे से छान लिया। अब हम इसमें डालेंगे 250 ग्राम मैंने यहाँ पर दही लिया है, क्योंकि हमारा मठा ज़्यादा खट्टा नहीं है और कढ़ी थोड़ी सी खट्टी अच्छी लगती है, तो मैं इसलिए यहाँ पर दही ऐड कर रही हूँ। ये दही हमारा काफ़ी खट्टा है, अगर आपका मठा खट्टा हो तो दही ऐड मत कीजिएगा। इसके साथ ही हमने जो ग्राइंड की है प्याज और सौंफ वो ऐड कर देंगे। एक टेबल स्पून इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट और इसके साथ ही हम इसमें सारे पाउडर मसाले ऐड कर देंगे जितने भी हमने आपको बताए थे। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। हमें इसको बहुत अच्छे से बीट करना है ताकि बेसन में कोई भी लम्प वगैरह ना रहे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप पानी और इसको डालकर अच्छी तरह से बीट कर लेंगे। तो ये हमारा बेसन का मिक्सचर तैयार है। अच्छे से हमने इसको बीट कर लिया है। अब हम इसको उठाकर डाल देंगे मट्ठे के अंदर। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। तो मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया और ये देखिए काफ़ी थिक है हमारा मठा। इतना जब हम अपनी कढ़ी को कुक करें तब इतना ये थिक रहना चाहिए। तो इसके अंदर हमें पानी ऐड करना है। तो एक से डेढ़ लीटर के करीब मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। पानी ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब मैं इसको उठाकर रख रही हूँ फ्लेम के ऊपर। फ्लेम को मैंने हाई किया हुआ है। अपनी कढ़ी को हम इस तरह से स्पून की मदद से रेगुलर चलाते हुए कुक करेंगे। हमें इसे तब तक कुक करना है इसी तरह से जब तक कि कढ़ी के अंदर उबाल नहीं आ जाता। आप इसको चलाना छोड़िएगा मत, वरना कढ़ी आपकी फट जाएगी, यानी कि दही अलग हो जाएगा और पानी अलग हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं 10 से 12 मिनट हो चुके हैं कढ़ी को पकते हुए। अब ये धीरे धीरे गर्म होनी स्टार्ट हो गई है, स्टीम बननी शुरू हो गई है और इसे हम रेगुलर इसी तरह से चला रहे हैं। सो फ्रेंड्स, 20 मिनट हो चुके हैं कढ़ी को हाई फ्लेम पर पकते हुए। अब हमारी कढ़ी के अंदर आ गया है उबाल, अच्छे से बॉयल आ गया है। अब हम इसको चलाना बंद कर देंगे और इसमें डाल देंगे 1 टेबल स्पून नमक और इसके साथ ही हम इसमें एक छोटी सी कटोरी भी ऐड कर देंगे। कटोरी ऐड करने से कढ़ी बाहर की तरफ उफान नहीं लेती है और नीचे से लगती नहीं है। फ्लेम को हम लो और मीडियम के बीच में कर देंगे और अपनी कढ़ी को हम पकाएंगे तकरीबन 1 से सवा घंटे तक। तो आधा घंटा हो चुका है कढ़ी को पकते हुए। कढ़ी हमारी काफ़ी हद तक रिड्यूस हो चुकी है, कम हो चुकी है। इसे हम इसी तरह से लो और मीडियम फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देंगे और इसकी पकौड़ियों की तैयारी कर लेंगे। तो पकौड़ी बनाने के लिए मैंने एक बाउल लिया है, इसके अंदर हम ऐड करेंगे वन एंड हाफ कप के बराबर बेसन और इसको अच्छी तरह से हम छान लेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा टीस्पून ज़ीरा, आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर, 1 टीस्पून मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कुटी हुई मिर्चें, आप लाल मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और 1 टीस्पून मैं इसमें ऐड कर रही हूँ नमक। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटे साइज़ की प्याज, जिसको मैंने बहुत बारीक बारीक चॉप कर लिया है, और 4-5 हरी मिर्चें, इनको भी मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है, और थोड़ा सा ऐड करेंगे धनिया पत्ती। लास्ट में मैं इसमें डाल रही हूँ 1/4 टीस्पून के बराबर खाने वाला मीठा सोडा। इससे हमारी जो पकौड़ियाँ बनेंगी वो काफ़ी सॉफ्ट बनेंगी, फुली फुली बनेंगी, तो बहुत अच्छा टेक्सचर आएगा उनका। अच्छे से इन सबको मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसे बीट कर लेंगे। जब भी आप बेसन को कभी भी बीट करें तो उसमें एक साथ कभी भी पानी मत ऐड कीजिएगा। बेसन में हमेशा थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ही उसे बीट करना चाहिए। इससे बेसन के अंदर गांठें नहीं पड़ती हैं और बेसन बहुत अच्छे से बीट हो जाता है। सो फ्रेंड्स, मैंने 1 कप पानी लिया था, 1.5 कप बेसन के अंदर हमारा पूरा 1 कप पानी लग गया है। और ये देखिए इसकी थिकनेस बिल्कुल परफेक्ट थिकनेस है। 10 से 15 मिनट हम इसे इसी तरह से छोड़ देंगे, इससे हमारा बेसन फूल जाएगा और पकौड़ियाँ बहुत अच्छी बनेगी और ये थोड़ा सा थिक भी हो जाएगा। अब हमने यहाँ पर कढ़ी को बघारने के लिए कुछ इंग्रेडिएंट्स लिए हुए हैं। मैंने यहाँ पर एक छोटी साइज़ की प्याज ली है जिसको कट कर लिया है, 6-7 यहाँ पर साबुत वाली लाल मिर्चें ली हैं, हाफ टेबल स्पून ज़ीरा लिया है और हाफ टी स्पून लिया है मैंने यहाँ पर मेथी दाना, और हाफ टी स्पून के बराबर ही हम इसमें ऐड करेंगे हींग। हींग का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है कढ़ी के अंदर। इधर हमारी कढ़ी को पकते हुए हो चुका है पूरा 1 घंटा और कढ़ी हमारी अब बहुत अच्छे से थिक हो गई है। अब ये बिल्कुल रेडी है पकौड़ियाँ डालने के लिए। अब हम फ्लेम को इस वक्त स्लो कर देंगे, इसे स्लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम अपनी पकौड़ियाँ तैयार कर लेते हैं। तो पकौड़ियाँ रेडी करने के लिए मैं कढ़ाई के अंदर ऐड कर रही हूँ मस्टर्ड ऑयल हाफ लीटर के बराबर। आप चाहें तो कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे।
तो यह मेरा गर्म हो चुका है। अब हम इसके अंदर अपनी पकौड़ियाँ तोड़ लेंगे। तो मैं यहाँ पर स्पून की मदद से बेसन का बैटर इसमें ऐड कर रही हूँ। इससे हमारी छोटी छोटी पकौड़ियाँ इक्वल साइज़ की बनेंगी। आप चाहें तो हाथों से भी बना सकते हैं। जितनी पकौड़ियाँ हमारे ऑयल में आ सकती थी मैंने उतनी ऐड कर दी हैं। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे जब तक हमारी पकौड़ियाँ अंदर तक कुक नहीं हो जाती हैं और बहुत अच्छा सा कलर नहीं हो जाता इनका। तो इन्हें हम रेगुलर इस तरह से चलाते हुए फ्राई करेंगे। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं पकौड़ियाँ हमारी ब्राउन कलर की हो गई हैं, अच्छे से कुक हो गई हैं, बहुत अच्छे क्रिस्पी भी बनी हैं और अंदर तक ये कुक हो चुकी हैं। तो बस हम फ्लेम को लो करके इन्हें बाहर निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं हमारी पकौड़ियाँ कितनी ज़बरदस्त बनी हैं, फुली फुली बनी हैं और बहुत ज़्यादा ये सॉफ्ट हैं। देखिए लुक्स भी कितनी अमेजिंग है इसकी। बहुत ही टेस्टी हमारी ये पकौड़ी बनकर तैयार हुई हैं। आप इनको इस तरह से भी खा सकते हैं, बहुत मज़े की लगती हैं ये। तो सेकंड बैच भी हम अपनी पकौड़ियों का इसी तरह से बनाकर रेडी कर लेंगे। तो ये लीजिए दोस्तों, आप देख सकते हैं हमारा सेकंड बैच भी फ्राई होकर तैयार है, पकौड़ी रेडी है हमारी। इनको भी हम बाहर निकाल लेंगे प्लेट के अंदर। अब हम कढ़ाई में से थोड़ा सा तेल कम कर लेंगे क्योंकि तेल की क्वांटिटी हमने ज़्यादा ली थी पकौड़ियाँ बनाने के लिए। अब हम इसमें से तकरीबन हाफ़ क्वांटिटी बाहर निकाल लेंगे क्योंकि बघारने के लिए हमें ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत नहीं है। इधर हमारी कढ़ी को पकते हुए सवा घंटा हो चुका है और कढ़ी हमारी अब परफेक्टली थिक हो चुकी है। इसके अंदर हम अपनी फ्राई की हुई पकौड़ियाँ ऐड कर देंगे क्योंकि जब तक बघारा हमारा रेडी हो रहा है हमारी पकौड़ियाँ बहुत अच्छे से सोक कर लेंगे कढ़ी को। फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। अब हम बघार की तैयारी कर लेंगे। तो कढ़ाई में से मैंने ऑयल कम कर लिया है। इसके अंदर अब हम ऐड करेंगे ज़ीरा। ज़ीरे को अच्छी तरह से क्रैकल कर लेंगे ताकि इसका कलर चेंज हो जाए। और साथ में हम इसमें ऐड कर देंगे मेथी दाना। ये दोनों चीज़ें हमारे अच्छे से तड़क गई हैं। अब हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे और प्याज को अच्छे से चलाते हुए हम फ्राई करेंगे। प्याज का कलर चेंज होने तक हमें इसको फ्राई करना है। तो अब इसका हल्का हल्का सा कलर चेंज होने लगा है। तो इसी के अंदर अब हम अपनी लाल मिर्चें भी ऐड कर देंगे ताकि ये भी प्याज के साथ ही फ्राई हो जाए और इसका भी कलर चेंज हो जाए।
सो फ्रेंड्स, प्याज हमारी ब्राउन हो चुकी है, बघार हमारा तैयार है। फ्लेम को अब हम ऑफ कर देंगे और बघार को उठाकर डाल देंगे कढ़ी के अंदर। ये लीजिए, हमारी kadi pakoda बनकर तैयार है। बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत मज़ेदार। आप इसको एक बार हमारे तरीके से ज़रूर बनाकर देखिए। जब आप इसको बनाएंगे आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आप जब भी कढ़ी बनाएंगे इसी तरह से बनाएंगे। बहुत मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी कढ़ी बनकर ये रेडी होती है। आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस बिल्कुल परफेक्ट है और पकौड़ियाँ बहुत सॉफ्ट बनी है। मैं आपको पकौड़ी तोड़ कर दिखाऊंगी कि कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है। तो लास्ट में हम थोड़ा सा बचा हुआ बघार इसके ऊपर ऐड कर देंगे और ये देखिए इसका फाइनल लुक कितनी बेहतरीन लग रही है हमारी कढ़ी। देखिए मैं आपको पकौड़ी तोड़ कर दिखा रही हूँ कि हमारी पकौड़ी कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है। तो ये बहुत ही मज़ेदार बनती है कढ़ी, आप भी इसको ज़रूर ट्राई करें। इसे आप चपाती के साथ भी सर्व कर सकते हैं और चावल के साथ भी। तो मैं आज इसको सर्व करने जा रही हूँ चावलों के साथ और ये बहुत मज़ेदार लगती है चावल के साथ, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें।
रेसिपी कैसी लगी मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और अगर आपको मेरी रेसिपी आई है पसंद तो इसको लाइक कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ एक नई रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।